Food Safety and Standard Authority of India FSSAI इसमें हिंदी का एक पद आया है। इसके अलावा और भी कई पोस्ट आए हैं। आइए हम हिंदी के पद की बात करें। सबसे पहले हम जान लें कि इसका वेबसाइट शुरू होगा आठ दस से। आठ दस से पहले आप इसका आवेदन नहीं कर पाएंगे। आवेदन की अंतिम तिथि है सात ग्यारह अर्थात सात नवंबर, और आपका जो क्वालिफिकेशन के लिए इन्होंने कट ऑफ डेट रखा है वह भी सात ग्यारह तक, अर्थात आपके पास सारी डिग्रियां जो भी हैं वह सब सात ग्यारह तक हो जाए। सीबीटी होगा, कंप्यूटर पे आपका टेस्ट लिया जाएगा और उसका तारीख, उसकी तारीख ये लोग बाद में बताएंगे। दो फेज़ में होगा, CBT one and CBT two. CBT one में जो क्वालिफाई करेंगे उन्हें दो के लिए बुलाया जाएगा और उसके बाद फिर आपकी नियुक्ति प्रक्रिया होगी। देखिए, हिंदी ट्रांसलेटर का एक पोस्ट है और लेवल सिक्स में इन्होंने रखा है, तीस साल अधिकतम आयु, और फिर आपको छूट दिया है। इसमें एक ही पोस्ट है पर्सनल असिस्टेंट का, उन्नीस पद है। अगर आप चाहें तो पर्सनल असिस्टेंट के लिए भी जा सकते हैं। हिंदी का एक ही पद है और वो अनरिजर्व के लिए इन्होंने रखा है। अलग-अलग कैटेगरी के लोगों के लिए अलग-अलग फ़ी है। अगर आप जनरल या ओबीसी हैं तो आपको एक हज़ार रुपये का फ़ी देना है और साथ में इंटीमेशन चार्ज पाँच सौ रुपये है। दोनों मिला के कुल पंद्रह सौ रुपये है और बैंकिंग चार्ज अगर लगता है तो वो अलग से होगा। इसके बाद अगर आप S C, S T, E W S, महिला हैं या एक सर्विसमैन हैं तो एप्लीकेशन फ़ी इसमें नहीं लग रहा है, लेकिन इंटीमेशन चार्ज पाँच सौ रुपये आपको देना पड़ेगा। तो पाँच सौ प्लस जो होगा वह आपका लग सकता है। अब क्वालिफिकेशन की बात करें, इसमें इन्होंने मांगा है masters degree from a recognised university in Hindi, Hindi with English as a compulsory subject और इलेक्टिव सब्जेक्ट और as a medium of examination at degree level. अगर मान लीजिए आपके पास ये नहीं है तो उन्होंने दूसरा विकल्प दिया है कि masters degree in English, English हो साथ में हिंदी आपने पढ़ी हो ग्रेजुएशन लेवल में या मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन। अगर वो भी ना हो तो किसी भी विषय में any subject other than Hindi and English with Hindi medium, Hindi medium हो और इंग्लिश एज ए कंपलसरी या इलेक्टिव सब्जेक्ट हो। अगर वो आपके पास वो भी नहीं है तो इन्होंने फिर आपको विकल्प दिया है कि masters degree from recognised university in any subject other than Hindi and English with English medium. अगर आप हिंदी मीडियम नहीं है तो इंग्लिश मीडियम है वो भी चलेगा, और वो भी नहीं है तो इन्होंने कहा है कि हिंदी इंग्लिश ना हो तो भी हिंदी एंड इंग्लिश कंपलसरी और इलेक्टिव सब्जेक्ट या दोनों में से इधर ऑफ टू दोनों as a medium of examination, other compulsory और elective subject at degree level. इतना विकल्प दिया गया, आपने कोई ना कोई तो आपका होगा ही होगा। इसके अलावा इन्होंने मांगा है कि आपके पास डिप्लोमा और certificate course in translation from Hindi to English and vice versa होना चाहिए। अगर ये नहीं है तो आपने कहीं नौकरी किया है किसी सरकारी संस्थान में तो दो साल का आपको अनुवाद का अनुभव मांगा है इन सेंट्रल और state government offices including government of India undertaking. ध्यान रहे, किसी भी प्राइवेट संस्थान से की हुई डिग्री यहाँ मान्य नहीं होगी। अगर आपको लगता है कि आप इस पद के लिए खुद को फिट पाते हैं तो आप आवेदन आज से ही शुरू कर सकते हैं। आज से नहीं, आठ तारीख से।